आज जो हम न्यूज़ आर्टिकल देखने वाले हैं वो six of June twenty twenty का है। और पहला आर्टिकल हम देख रहे हैं इंडियन एक्सप्रेस का। ये कहता है Canberra connect. Canberra connect in the sense जो हमने अब पहले भी देखा है कल के न्यूज़ में कि ऑस्ट्रेलिया और इंडिया के बीच में वर्चुअल समिट हुआ था recently on fourth of June. तो उसी से रिलेटेड ये आर्टिकल है। हमको पता है कि इस जो समिट हुआ था वर्चुअल समिट, उसमें लगभग सेवन एग्रीमेंट्स किए गए थे। उसमें से जो मोस्ट इम्पोर्टेंट था वो डिफेंस से रिलेटेड था। तो ये कहते हैं कि Modi Morrison, Modi prime minister Narendra Modi and Morrison is the prime minister of Australia. इन दोनों का जो समिट हुआ था ये काफ़ी वेलकम प्रोग्रेस लेके आने वाले हैं सिक्योरिटी कॉपरेशन को लेकर के। मतलब सुरक्षा से जो रिलेटेड समझौता हुआ है उसमें काफ़ी हद तक जो प्रोग्रेस हमको देखने को मिलेगी। लेकिन ये क्वेश्चन मार्क लगाता है कि क्या ट्रेड की, ट्रेड से रिलेटेड भी कुछ प्रावधान इसमें होने चाहिए थे। अब ऑस्ट्रेलिया और इंडिया का अगर कॉमन इंटरेस्ट देखें तो वो हम देख सकते हैं कि ऑस्ट्रेलिया में भी काफ़ी हद तक जो क्रिकेटर्स है काफ़ी फेमस है और सेम जो इंडिया में भी देखें तो क्रिकेटर्स काफ़ी चैम्पियन यहाँ पर भी हैं। ये शेयर करता है binding between the two nation. Twenty century से ही ये बाइंडिंग चली आ रही है। जैसे कि इंग्लिश अगर देखा जाए तो कॉमन लैंग्वेज है, साथ ही जो पॉलिटिकल व्यूज़ हैं हमारे, अगर इंटरनेशनल डिप्लोमेटिक रिलेशंस की बात करें तो वो भी कहीं हद तक सिमिलर देखने को मिलते हैं। लास्ट डिकेड की अगर बात करें लगभग दस सालों से हमारा जो इम्प्रूवमेंट देखा जाए डिप्लोमेटिक रिलेशंस में तो वो स्टीडी रहा है, धीरे धीरे इम्प्रूव हुआ है। क्वालिटी और इंटेंसिटी देखा जाए अगर पॉलिटिकल, कमर्शियल, कल्चरल, एजुकेशनल और टेक्नोलॉजिकल इंगेजमेंट की बात करें दोनों देशों के बीच में तो काफ़ी हद तक रही है। तो यही इसमें ही रीइंफोर्समेंट की बात हम देख सकते हैं। जैसे हमारे इंडियन डायस्पोरा, डायस्पोरा मतलब होता है प्रवासी भारतीय, तो लगभग सात लाख के करीबन जो भारतीय हैं वो ऑस्ट्रेलिया में रहते हैं और लगभग प्रवासी भारतीय जिनको हम कहते हैं वो वहाँ रहते हैं। और लगभग अगर पॉपुलेशन देखा जाए तो ट्वेंटी फाइव मिलियन पीपल, अगर ये जो है फास्टेस्ट ग्रोइंग कह सकते हैं एथनिक माइनॉरिटी वहाँ पर जो ऑस्ट्रेलिया में रहती है इंडिया की। अब बात करें कि जो हमारे प्राइम मिनिस्टर है श्री नरेंद्र मोदी जी, ये सेकंड प्राइम मिनिस्टर थे इंडिया के जो 2014 में जिन्होंने ऑस्ट्रेलिया विज़िट किया था। पहले सच प्राइम मिनिस्टर थे हमारे राजीव गांधी जी, जिन्होंने 1986 में वहाँ पर विज़िट किया था। तो अगर देखा जाए तो दिल्ली का जो कमिटमेंट है, न्यू दिल्ली का जो कमिटमेंट है, प्रोलॉन्ग जो पॉलिटिकल इंडिफरेंस था कैनबरा की तरफ, उसको ख़त्म करने की ओर हमको दिखाई देता है। ये जो वर्चुअल समिट हुआ between the Prime Minister Narendra Modi and the Australian counterpart उनके थे या प्राइम मिनिस्टर ऑफ ऑस्ट्रेलिया थे स्कॉट मॉरिसन, इस वीक एक इस सप्ताह में ही हुआ था, जैसे मैंने आपको बताया कि फोर्थ ऑफ जून को हुआ था। तो बहुत सारे बिग स्टेप्स लिए गए हैं ताकि हम अपना जो स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप है, जिसको हम कहते हैं कूटनीतिक जो साझेदारी है दिल्ली और Canberra, Delhi is the capital of India and Canberra is the capital of Australia, तो इन दोनों के बीच में जो कूटनीतिक साझेदारी है उसको बढ़ावा देंगे। लेकिन ये कोई सरप्राइज़ की बात नहीं है कि आप डिफेंस को और सिक्योरिटी को जो कॉपरेशन है या सहकारिता है उसको ही मजबूत करने की बात कह रहे हैं। इसके काफ़ी अच्छे आउटकम्स भी हमको देखने को मिलेंगे जो ये दो बिग लीडर्स हैं उनके बीच में जो साझेदारी हुई है डिफेंस को लेकर के। अगर हम बात करें बिटवीन अदर नेशंस ऑल्सो, जो अलग अलग नेशंस है उनके अब अलग अलग ट्रेजेक्ट्रीज चल रही है। जैसे देखा जाए चाइना, चाइना का जो मस्कुलर असर्टिवनेस है, मतलब वो खुद को स्ट्रॉन्ग बताने की बात कहता है कहीं, और दूसरी तरफ देखें जो यूएसए अमेरिका है उनका जो अनसर्टेन ट्रेजेक्टरी रहता है, आप कुछ भी मतलब ट्रंप, डोनाल्ड ट्रंप है वहाँ के जो प्रेसिडेंट है, उनका जो एक्शंस या ट्वीट्स देखें तो कहीं ना कहीं हमको अनसर्टेनिटी देखने को मिलती है। इस ऐसे कंडीशन में अगर जो मिडिल पावर्स हैं उनके साथ अगर हम मिलजुल के चलेंगे तो हमको जो डेंजर है, नए डेंजर से हम बच सकते हैं। और इंडिया और ऑस्ट्रेलिया हमेशा ने स्ट्रेटेजिक जो कोलैबोरेशन है या साझेदारी है उसको ये जो रीजन है उसमें इंक्लूड करने की बात कही है। और ऐसे ही कुछ जो नेशन है वो भी इसको सपोर्ट करते हैं, जैसे जापान, साउथ कोरिया, वियतनाम और इंडोनेशिया। तो ये अभी इसी चीज़ का मैटर था, मतलब ये समय की ज़रूरत भी थी कि दिल्ली और कैनबरा है उन्होंने एलिवेट किया और बायलैटरल सिक्योरिटी कोऑपरेशन को या साझेदारी को जो रीजनल एनवायरनमेंट है उसको चेंज होने के साथ ही इसको अपनाया। अगर मेजर हाईलाइट देखें समिट का तो वो डिक्लेरेशन था जिसमें ये कहा गया कि हम एक जैसे ही दृष्टिकोण रखते हैं, अपना जो ट्रबल हो रहा है waters of the Indo Pacific, मतलब ऐसी कंट्रीज़ जो इन इंडियन ओशन और पैसिफिक ओशन के आसपास में रहती हैं तो उनके उसको इंडो पैसिफिक रीजन की कंट्रीज़ कहते हैं या उसी एरिया को कहते हैं इंडो पैसिफिक। तो यहाँ पर जो भी विवाद चल रहा है उसके साथ में सिक्योरिटी फ्रंट को साथ में लेकर के जो साझेदारी हुई है उसके लिए सेम विजन शेयर करते हैं इंडिया एज वेल एज जो ऑस्ट्रेलिया है वो। तो इसी तरीके से देखा जाए तो एक, ए, ये जो साझेदारी था इसका मेन आउटकम ये हुआ कि आप एक दूसरे की जो मिलिट्री फैसिलिटीज़ हैं साथ ही जो भी टेक्नोलॉजीज़ आप यूज़ कर रहे हैं, साथ ही साथ साइबर सिक्योरिटी और cyber enabled critical technology domains है, उसका आप इस जो एरिया है जो वाटर से घिरा हुआ है इंडो पैसिफिक रीजन का, तो वहाँ पर आप इसको यूज़ कर सकते हैं। अगर दिल्ली और कैनबरा अगर अपोजिट साइड में होते एशियन स्ट्रेटेजिक, वो लाइक ट्वेंटी सेंचुरी में जैसे हुआ था, लेकिन अभी जो ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का समिट हुआ है कहीं ना कहीं ये साझेदारी को बढ़ावा देगा। और जैसे ही हम फोकस करते हैं सिक्योरिटी में, साथ ही साथ हमको जो बहुत बड़ा गैप है टू लीडर्स के बीच में, अगर आप ट्रेड पॉइंट ऑफ व्यू से देखें या रीजनल ट्रेड एग्रीमेंट जो हुआ था, इसके लिए एक कॉपरेशन बनाई गई थी, regional cooperation of economic partnership. इसमें इंडिया का व्यू अलग है और ऑस्ट्रेलिया का व्यू अलग है। इंडिया इसमें जो एशिया वाइड ट्रेड पैक्ट है उससे अलग हो चुकी है। और बात करें तो मॉरिसन की, स्कॉट मॉरिसन जो वहाँ के प्रेसिडेंट हैं, ए सॉरी प्राइम मिनिस्टर हैं ऑस्ट्रेलिया के, वो वो स्ट्रॉन्ग सपोर्टेड हैं इस चीज़ के। तो दोनों लीडर्स जो हैं वो एग्री हो गए हैं ये रिन्यू इस इसके लिए नेगोशिएट करने के लिए बायलैटरल ट्रेड पे। तो इंडिया ने डिक्लेयर किया है कि दिल्ली की अभी इनेबिलिटी है कि वो नए जो बायलैटरल ट्रेड है उसको नेगोशिएट कर पाए और डार्क शेडो से vigorously security ambivalent trade posture के साथ में जो अंडरमाइन जो उसकी पॉसिबिलिटी है एक्सपांशन की इंडो पैसिफिक रीजन में, उसके बियॉन्ड वो काम कर पाए। नेक्स्ट आर्टिकल हम जो देखने वाले हैं वो है what is आत्मनिर्भर। ये डिफ़ाइन करते हैं कि क्या आत्मनिर्भर की डेफिनेशन क्या होनी चाहिए, इसकी परिभाषा क्या होती, क्या होनी चाहिए। तो self reliance is about reliance and decentralisation, not isolationism. इसका मतलब है आप सेल्फ डिपेंड होने की बात करें, सेल्फ डिपेंडेंट होने का मतलब ये नहीं कि आप खुद में सिमट के रह जाए और आइसोलेट हो जाए या खुद को जो सेंटर है उससे अलग कर लें। ये जो आर्टिकल है लिखा है संजीव सान्याल जी ने। और अगर बीते कुछ हफ्तों की बात करें तो प्राइम मिनिस्टर हमारे श्री नरेंद्र मोदी जी, उन्होंने दो इम्पॉर्टेंट स्पीच दी थी जिसमें उन्होंने आउटलाइन किया था कि कैसे लॉन्ग टर्म विजन जो दृष्टिकोण है अर्थव्यवस्था के लिए वो होगा। पहले स्पीच जो है वो पार्ट था जिसमें उन्होंने इस कॉन्टेक्स्ट में बात की थी जो कि जो हमारी फिनेंस मिनिस्टर है निर्मला सीतारमण, जिन्होंने जो स्टिमुलस पैकेज डिक्लेयर किया था उसको आउटलाइन करने का काम किया था। सेकंड जो स्पीच थी वो एड्रेस किया था उन्होंने एनुअल सेशन जो था कन्फेडरेशन ऑफ इंडियन इंडस्ट्री, जो जिसको हम सी आई आई भी कहते हैं। तो बोथ केसेस में जो हमारे प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने इसी आइडिया पे एम्फेसिस किया था कि हमको आत्मनिर्भर या सेल्फ रिलायंट भारत चाहिए। तो आत्मनिर्भर का मतलब क्या होता है वो इस आर्टिकल में हम समझेंगे, और क्या ये हमारे जो रिफॉर्म्स है, जो सुधार हम ला रहे हैं, जो अभी अनाउंस किए गए हैं, उसमें सही तरीके से फिट बैठता है।
क्या ये फ्यूचर पॉलिसी को बताता है, जो भविष्य की हमारी नीतियाँ होने वाली है उसके बारे में बताता है? तो ये सारी चीज़ें हम देखेंगे। अभी बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट हो जाता है समझना कि जैसे ही जो हम स्टिमुलस पैकेज को यूज़ करने की बात कर रहे हैं, सेल्फ रिलायंस की बात कर रहे हैं, तो ये जो नेहरूइज़म था, नेहरूइयन प्रिंसिपल था कि इम्पोर्ट का हमको सब्सटीट्यूट करना है और ऑटोक्रिक आइसोलेशनिज्म मतलब बाहर की दुनिया से या ग्लोबल से खुद को आइसोलेट कर लेना, इस टर्म पे बेस्ड नहीं है। हमारे जो प्राइम मिनिस्टर हैं उन्होंने इस चीज़, इसी बात पे एम्फेसिस किया है कि उनका जो दृष्टिकोण है वो इंक्लूड करता है कि आप एक्टिवली पार्टिसिपेट करें पोस्ट कोविड, मतलब कोविड जो है उसके बाद जो ग्लोबल सप्लाई चेन है उसमें आप एक्सपोर्ट को प्रमोट करें एज वेल एज आप फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट को भी अट्रैक्ट कर पाएँ। उसी तरीके से ये भी क्लियर होना चाहिए क्या आ, आ, कि हम जो है लाइसेंस परमिट राज या इंस्पेक्टर राज की तरफ ना जाए, जो कि जो समाजवादी युग चल रहा था या एरा चल रहा था उस समय की देन है। और उन्होंने फार फ्रॉम सजेस्टिंग सेंट्रलाइज्ड जो टॉप डाउन मॉडल था, जो कि हम जानते हैं जिस जो बहुत हाइट पे था जब प्लानिंग कमीशन बना था, तो प्राइम मिनिस्टर ने कहा जी ने कहा था कि आप इंडियन जो एंटरप्रेन्योर है, भारतीय जो उद्यमी हैं, उनको ज़्यादा आज़ादी दे ताकि वो इनोवेट कर सके और जितने भी नौकरशाही जो अवरोध आते हैं उनसे बच सके। और ये जो सारी बातें थी ये इस पॉइंट पे बेस्ड है कि डिसेंट्रलाइज्ड लोकलिज्म होना चाहिए। Decentralised localism in the sense जो सेंटर की जितनी भी इन्वॉल्वमेंट रहती है उसको आप कम करें, साथ ही साथ स्टेट लेवल पे, लोकल लेवल पे ही अपने जो सारे इंडस्ट्रीज़ है एक्सेट्रा उनको डेवलप करें। और लोकलिज्म अगर आप बात करें हैं लोकल चीज़ों की तो लोकल ही ब्रांड बनने चाहिए, खुद पे डिपेंडेंट होने की बात होनी चाहिए, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए मार्केट में, साथ ही लोकल जो कैपेसिटी है, लोकल जो क्षमताएँ हैं उनको बढ़ाना और उनको बनाने में मदद करना, साथ ही इंडिजिनाइजेशन में तो इंडिजिनस होता है कोई भी चीज़ आप सेल्फ क्रिएट करते हैं, सेल्फ डेवलप करते हैं या सेल्फ डिस्कवर करते हैं, तो इंडिजिनाइजेशन को प्रमोट करना ये उनका मेन एम था। अब अगर देखें तो रिसेंटली दो जो कानून हैं जो एग्रीकल्चर से रिलेटेड हैं, एग्रीकल्चर सेक्टर से रिलेटेड है, कृषि क्षेत्र से रिलेटेड जो दो कानून हैं उसमें लिबरलाइजेशन या कुछ जो सरलीकरण है वो किया गया है। ये अच्छी बात है और ये वर्ल्ड को काफ़ी अच्छा जो इलस्ट्रेशन है वो देता है कि हम अब जो अपनी इकोनॉमिक इम्प्लीकेशंस है उसको उभर के आ रहे हैं। अगर नाइनटीन फिफ्टीज़ की बात करें तो उस समय दो सेट ऑफ लॉज थे इंडियन एग्रीकल्चर से, अगर भारतीय कृषि से देखा जाए तो दो सेट ऑफ लॉज थे। पहला था Essential commodities act E C A जिसको हम कहते हैं। और सेकंड था जो स्टेट लेवल पे होता है एग्रीकल्चर प्रोड्यूस मार्केट कम्युनिटी जिसको हम A P A P M C act भी कहते हैं। तो ये जो दोनों बहुत बड़े कानून थे जिन्होंने गवर्नमेंट ऑफिशियल को ये पावर दे दिया था कि वो ही फार्मर्स को या कृषकों को जाकर बताएँ कि उनका अपना जो गुड्स है, जो प्रोड्यूस है वो कहाँ सेल करना है, उनके ट्रांसपोर्टेशन पे रोक लगाना, प्राइसेस को फिक्स करना और स्टॉक को रोक करके रखना, इवन इम्प्रिजन भी होता था जो कि काफ़ी उनको हम होर्डर्स कहते थे। और ये जो सिस्टम था काफ़ी अनफेयर था फार्मर्स के लिए, इसलिए उनको स्टेबलाइज़ करने का मौका नहीं मिलता था। जो भी फूड वो बना रहे हैं, आ, मतलब जो भी फूड के प्राइसेस है तो गवर्नमेंट को स्टेबलाइज़ करने में बड़ी दिक्कत जाती थी। तो इसलिए जो इकोनॉमिक सर्वे है नाइनटीन ट्वेंटी का, जिसका वॉल्यूम वन है, उसमें जो ई सी ए है उसको एक्चुअली इंक्रीज़ वो एक्चुअली इंक्रीज़ करेगा जो वॉलेटिलिटी है प्राइसेस की। जैसे कि कमोडिटीज़ हो गए, जैसे आप जानते हैं सबसे ज़्यादा अगर प्राइजेस की बात करें तो प्याज हो गया और दालें हो गई और शुगर हो गया, इसमें काफ़ी परिवर्तन देखने को मिलती है क्योंकि जमाखोरी या स्टॉक को जो होल्ड करके रख लेते हैं कई लोग, उसके कारण से ये प्रॉब्लम देखने को मिलती है ब्लैक मार्केटिंग एक्सेट्रा के कारण। तो मोर ओवर देखा जाए तो ये ट्रेडर्स को हैरस करने की बात है, रेंट सीकिंग ऑफिशियल्स जो होते हैं आ, उनकी दखल अंदाजी के कारण काफ़ी हद तक जो मार्केट है वो इफ़ेक्ट होता है। तो सर्वे में ये माना गया, ये एविडेंसेस हमको मिले कि दो से चार परसेंट जो ई सी ए है वो रेड टू कोर्ट में ये मैटर गए हुए हैं और कोई मतलब कोई भी स्मॉल मैटर नहीं है। लगभग छिहत्तर हज़ार ऐसी रेट्स 2019 में अलोन मारी गई थी जो जमाखोरी को या ऐसे ट्रेडर्स को पकड़ने की बात कही गई थी इसमें जो कि स्टॉक रोक करके रखते हैं। अब आप जब ये इसको स्क्रैप करने की बात कह रहे हैं, whether A C E C A essential commodity act है या A P M C act जो सिस्टम है, इन ये अब इनेबल करेगा कि लोकलाइज्ड लेवल पे या लोकल लेवल पे फार्मर्स ही कोई डिसीजन ले पाएंगे कि उनको पार्टिसिपेट करना है नेशनल कॉमन मार्केट में या एक्सपोर्ट करना है ग्लोबली अपने प्रोड्यूस को। सिमिलरली ट्रेडर्स को भी अब पता है कि उनको इन्वेस्ट करना है सप्लाई चेन्स में, एग्री बिजनेसेस में, बिना डर के कि वो आर्बिटरीली किसी भी होल्डर्स के बाद या जिसे हम कहते हैं जो बिचौलिया होते हैं या कोई इंस्पेक्टर के बाद इन किसी के भी डर के बिना ही वो काम कर पाएंगे। और गवर्नमेंट को अभी भी उनके पास रोल है क्योंकि वो इनेबलर है वो सॉफ्ट और हार्ड इंफ्रास्ट्रक्चर प्रोवाइड करने के लिए। नेक्स्ट आर्टिकल हम जो देखने वाले हैं वो है द हिंदू का।
ये कहते हैं a right time to shift pharma gears. Pharm मतलब फार्मास्यूटिकल्स से रिलेटेड ये आर्टिकल है। आइए देखते हैं इसमें क्या इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। ये आर्टिकल बेस्ड है कि अगर आप वर्केबल आइडिया की बात करें तो ये काफ़ी अच्छा आइडिया होगा कि हेल्थ इम्पैक्ट फंड आप रेस करें जो कि अल्टरनेटिव ट्रैक पर ला सकते हैं फार्मास्यूटिकल सेक्टर्स में जो इनोवेटर्स हैं उनके लिए। ये आर्टिकल लिखा है फेलिसिटास होल्जर ने। ये एक रिसर्चर है bioethics centre and bioethics network of World Health Organization, और जो कि सोशल साइंस फैकल्टी और फ्लेस्को ब्यूनोस एरे अर्जेंटीना में है और कोऑर्डिनेटर है गवर्नमेंट रिलेशन के at incentives for global health. And Thomas Pogge एक लिटनर है, professor of philosophy, international affairs and founding director है global global justice programme at Yale, और वो को फाउंडर भी है एकेडमिक स्टैंड अगेंस्ट पॉवर्टी। तो ये कहते हैं we are living in the shadow of COVID nineteen pandemic. हम जो है कोविड नाइन्टीन पेंडेमिक की जो अब परछाई है उसके साथ हम जी रहे हैं और हमें अपनी जो फैमिलीज़ है एज वेल एज फ्रेंड्स है और ख़ुद की जो एंशियसनेस है इसने वर्ल्ड वाइड लोगों को डिप्रेस करके रखा है और इसी सफरिंग और एंजाइटी के कारण हम जानते हैं कि जो अगर सबसे ज़्यादा किसी को तकलीफ़ पहुँची है तो पुअर है और मार्जिनल मार्जिनलाइज्ड है। अगर आप हेल्थ केयर को ऑर्गेनाइज़ कर दें तो क्या ये रूल्स है सारे वर्ल्ड में देखा जाए क्या बेटर सूट होंगे आउटब्रेक के लिए? तो आप अगर कंसिडर करें हेल्थ इम्पैक्ट फ़ंड का तो ये काफ़ी सराहनीय इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म हो सकता है अगर हम करंट रिजिम में देखें, ताकि हम डेवलप कर सकें और मार्केटिंग भी कर सकें नए फार्मास्यूटिकल्स कंपनीज़ का, जिनको अभी भी पेटेंट कराना बचा हुआ है। और ये स्पेशली जो वैक्सीन का काम करेगी, जो मैन्युफैक्चरिंग हो रही है उसमें जो कॉस्ट लगता है काफ़ी लो होता है। हर साल मिलियंस जो है वो सफ़र होते हैं और उनकी मृत्यु हो जाती है क्योंकि उनके पास एक्सेस नहीं है मेडिसिन का। और मास जो प्रोडक्शन है वो भी काफ़ी अगर चीपली हम कर सकते हैं अगर हम ऐसे जो नए अगर हेल्थ केयर रिफॉर्म्स लेकर के आते हैं।
अगर रिवॉर्ड्स आप देखते हैं कि आप डेवलप कर रहे हैं फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स को और उनको को रिलेट कर रहे हैं थेरेपेटिक वैल्यू के साथ में, काफ़ी अच्छा स्टेप ये हो सकता है। फर्म्स जो है बिलियंस कमाती है एक डुप्लीकेटिव ड्रग्स बना करके और ये बहुत कम फार्माटिकल फार्मास्यूटिकल्स टूल बॉक्सेस में काफ़ी कम ऐड कर पाती है। मतलब जो भी नए इनोवेशंस है उसमें कम, बहुत कम इनोवेशन हो पाता है और वही जो फार्मूलाज है उसी पे बेस्ड जो डुप्लीकेट ड्रग्स है वो बनाए जाते हैं। Drugs in the sense medicine बनाई जाती है अलग अलग फॉर्म्स के द्वारा और उससे वो प्रॉफिट कमाते हैं। और बहुत सारी बिलियंस ऐसी कंपनीज़ है जो क्लेवरली मार्केटिंग कर रही हैं इन ड्रग्स का पेशेंट्स के लिए और वो उनको फ़ायदा भी नहीं पहुंचाने वाली। इसलिए रिसर्च और डेवलपमेंट पे अगर आप इन्वेस्टमेंट बढ़ाते हैं वो ज़्यादा बेटर होगा ताकि आप नए लाइफ सेविंग जो ट्रीटमेंट है डेडली डिसीज़ के लिए, जो कि ऑल ओवर वर्ल्ड में जितने भी गरीब हुए हैं उनको मदद करने का काम करेगा। ऐसे प्रॉब्लम्स को काउंटर करने के लिए हमने एक कॉम्प्लीमेंट रिजिम जो है उसको प्रेजेंट किया है। ये जो आर्टिकल जिन्होंने लिखा है वो कह रहे हैं कि जो हेल्थ इम्पैक्ट फ़ंड होगा वो एक अल्टरनेटिव ट्रैक होगा जिसमें जो फार्मा फार्मास्यूटिकल्स जो इनोवेटर है वो अपने रिवॉर्ड को खुद ही चुन पाएँगे, नए मेडिसिन रजिस्टर होंगी, साथ ही साथ जो हेल्थ इम्पैक्ट फ़ंड है वो सेल किए जाएँगे और वेरिएबल कॉस्ट के साथ मैन्युफैक्चरर्स को एंड डिस्ट्रीब्यूटर्स को। बट टेन एनुअल रिवॉर्ड जो है पेमेंट के माध्यम से हेल्थ गेन अचीव की जा सकती है इस जो रिफॉर्म है उसके साथ में। नेक्स्ट आर्टिकल हम जो देख रहे हैं वो है दैनिक जागरण का। ये कहते हैं सक्षम केंद्रीय सत्ता की महत्ता। मतलब अगर केंद्र में जो भी सरकार है अगर वो सक्षम है तो उसका क्या महत्व होगा, इस पे ये बेस्ड है। ये आर्टिकल लिखा है ए सूर्य प्रकाश जी ने, जो कि लोकतांत्रिक विषयों के विशेषज्ञ हैं और वरिष्ठ स्तंभकार भी है। अगर गवर्नमेंट के स्टेप की जाए, अगर इस आर्टिकल की मैं समरी बताऊँ तो उन्होंने ये कहा है कि अगर ये कोविड नाइन्टीन महामारी है, इस संकट के समय में कुछ जो गवर्नमेंट है उनको गवर्नमेंट के बारे में जो अलग जो नेगेटिव टर्म्स है वो हमको सुनाई पड़े। साथ ही अगर वास्तविकता की बात करें, रियलिटी की बात करें तो हमारे जो इंडियंस हैं, हम इंडियंस ने काफ़ी अनुशासन का पालन किया है, साथ ही साथ इक्वालिटी भी दिखाई है, एकजुटता दिखाई है आपदा से सामना करने के क्षेत्र में। और इस जो टफ टाइम था इसमें हमको जिस किस्म का जो प्लानिंग देखने को मिली, साथ ही साथ जो सेल्फ कॉन्फिडेंस दिखाई दे रहा है हर किसी के एक में, तो हमारे जो डाइवर्सिटी है, विविधताएँ हैं और बहुत ज़्यादा कॉन्फ्लिक्ट होता है आपसी जो अगर समाज की बात करें तो काफ़ी दुर्लभ होता है इस तरीके का सहयोग देखने को मिलना। कोरोना ऐसा जो अदृश्य दुश्मन है उसका सामना करने के लिए एक यूनियन की तरह हमने का जो काम है वो संभाला था। साथ ही केंद्र सरकार की बात करें, राज्य सरकार, केंद्र या राज्य स्तर के सभी जो इंस्टीट्यूशंस थे, साथ ही साथ जो हेल्थ वर्कर्स थे, हेल्थ स्पेशलिस्ट थे, स्वास्थ्य कर्मी थे, उन सबने एकजुट होकर साथ दिया। जिसमें अगर प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी जी और जो मुख्यमंत्री थी उन्होंने अग्रिम मोर्चा है उसको संभाला है। हालाँकि कहने का अर्थ यह नहीं है कि सब कुछ ठीक ठाक है, हम ये नहीं कह सकते कि सब कुछ ठीक है, लेकिन काफ़ी अच्छे अच्छे तरीके से जो सिचुएशन था उसको हैंडल किया गया। अगर बात करें वेस्ट बंगाल और महाराष्ट्र में तो कुछ ऐसे भी कॉन्फ्लिक्ट्स देखने को मिले जिसमें राज्यों के जो मुख्यमंत्री था उनका केंद्र के साथ तालमेल नहीं देखने को मिला। तो इसके कारण जो स्थिति थी वो सुगम बनाने के लिए जो हमारे प्राइम मिनिस्टर थे नरेंद्र मोदी, उन्होंने मुख्यमंत्रियों के साथ में कई बार जो ऑनलाइन बैठकें हैं उनको की थी ताकि वो उनकी समस्याओं को समझ सके और उनकी समस्याओं को समझने के साथ साथ उनके हल को निकालने के लिए या उसका समाधान करने के लिए प्रैक्टिस कर सके। इसी को ही हम कहते हैं कोऑपरेटिव फेडरलिज्म या सहकारी संघवाद। और यही अंडरलाइन करते हैं हमारे सहकारी संघवाद की जो भावनाएँ हैं उसको, और यही जो है हमेशा चर्चा में रहती है। इसीलिए ये आर्टिकल बेस्ड है कि आपको स्ट्रॉन्ग सेंटर होना चाहिए। अगर स्ट्रॉन्ग सेंटर होता है तो उसका काफ़ी इम्पोर्टेंस होता है। बहुत अच्छा आर्टिकल है, आप इसको और देख सकते हैं।